है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। IRCTC Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited की तरफ से आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए एक और जोन से यहाँ पे अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आ चुकी है, जिसमें अगर आप लोग एलिजिबल होते हैं तो इसका फॉर्म ऑनलाइन भर सकते हैं apprenticeship India dot G O V dot in के पोर्टल से। एक मिनट लगेगा, कैसे फॉर्म भरना है वो भी इसी वीडियो में हम बता देंगे, जिससे आप फॉर्म भी अप्लाई कर पाएँ और इस अप्रेंटिसशिप के बारे में देख भी पाएँ। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा, जिससे सब तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। एंड साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे आपको सभी तरह की इन्फॉर्मेशन, जॉब की, अप्रेंटिसशिप की अपडेट्स, फॉर्म भरने की वीडियोस, साथ में पढ़ाई की वीडियोस हमेशा मिलती रहेंगी। एक चीज़ आपको हम शुरू में ही क्लियर कर दें कि यहाँ पे रेलवे टर्म जुड़ जाने से आपको रेलवे वाले अप्रेंटिसशिप के बेनिफिट इस अप्रेंटिसशिप से नहीं मिलेंगे, ये चीज़ आप लोग पहले से ध्यान में रख लीजिएगा। तो ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन, 7 नवंबर 2024 की डेट में जारी किया गया है IRCTC वेस्ट जोन से। इससे पहले जो आया था ईस्ट जोन का, वो हमने आपको बता दिया था, जिसका फॉर्म भी आप लोगों ने अप्लाई कर लिया होगा ऑनलाइन। यहाँ पे सिर्फ कोपा ट्रेड की अप्रेंटिसशिप निकाली गई, ध्यान दीजिएगा। Computer operator and programming assistant COPA, 12 post की अप्रेंटिसशिप है, सिर्फ कोपा ट्रेड अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट 15 साल से लेकर 25 साल तक रखी गई है। पोस्टिंग आपको मुंबई के आसपास मिलेगी। तो जो कैंडिडेट्स महाराष्ट्र मुंबई से हों, कोपा से हों, वो इसमें अप्लाई करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि रेलवे में जनरली कोपा की थोड़ा कम ही वैकेंसी आती है। यहाँ 50% आपका टेंथ में होना चाहिए, साथ में आपने आईटीआई किया हुआ होना चाहिए एनसीवीटी या एससीवीटी से कोपा ट्रेड में, ठीक है। एज लिमिट में एससी एसटी को 5 साल, ओबीसी को 3 साल, एक्स सर्विसमैन को 10 साल, पीडब्ल्यूडी को 10 साल की छूट मिल जाएगी। कट ऑफ डेट यहाँ पे 7 नवंबर रखी गई, यानी 7 नवंबर तक जो भी कैंडिडेट इस एज में साथ में पास कर चुके हों आईटीआई, वो इसका फॉर्म भर सकते हैं, ठीक। कोपा ट्रेड का है सिर्फ। इसके अलावा एनएफआर और एनडब्ल्यूआर रेलवे की अप्रेंटिसशिप के फॉर्म भरे जा रहे हैं। 1791 पोस्ट थी एनडब्ल्यूआर में और 5600 से ज़्यादा पोस्ट आपका एनएफआर में थी। दोनों के फॉर्म भरने के वीडियो भी अवेलेबल है, उसको आप लोग जाके चेकआउट करके जरूर भरिएगा फॉर्म। यहाँ पर फॉर्म भरने की लास्ट डेट है 22 नवंबर 2024, ठीक है। उसके पहले पहले आपको ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर देना है। एंड सिलेक्शन कैसे होगा, तो सिलेक्शन आपका यहाँ पे जो टेंथ में आपका नंबर है उसके बेसिस पे होगा, यानी टेंथ के मार्क्स के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा। आईटीआई के मार्क्स यहाँ पे नहीं जोड़े जाएंगे। जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उनको मेल के माध्यम से यहाँ पे बताया जाएगा। आपका डीवी होगा, मेडिकल होगा, उसके बाद आपकी फाइनल यहाँ पे ज्वाइनिंग हो जाएगी। अप्रेंटिसशिप आपकी 1 साल की होगी। स्टाइपेंड आपको 7,700, मोस्ट प्रॉब्ली 7,700 या मे बी 7,000 रुपये आपको यहाँ पे स्टाइपेंड मिलेगा, ठीक है। क्योंकि पहले 7,700 और 8,050 था, अभी कुछ डिपार्टमेंट 7,000 रुपये ही पे करते हैं यहाँ पे, 5,500 डिपार्टमेंट, 1,500 रुपये डीबीटी के थ्रू। फॉर्म कैसे भरना है, तो फॉर्म आपको apprenticeship India dot G O V dot in से भरना है। वहाँ पे आपको अपना कंप्लीट रजिस्ट्रेशन कर लेना है, कैसे करना है उस पर ऑलरेडी वीडियो अवेलेबल है। एंड 100% अपना प्रोफाइल कंप्लीट कर लेना है, केवाईसी कर लेना है, बैंक अकाउंट ऐड कर देना है जिसमें आपका आधार कार्ड सीडेड हो।
डॉक्यूमेंट्स आपके जो प्रोफाइल में सबमिट रहते हैं या आपको प्रोफाइल बनाते टाइम ही लगते हैं, तो ये सब लगेंगे। जब आप जाएंगे डीवी के लिए तब आपको सेल्फ अटेस्टेड ये सभी डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होंगे, जैसे दसवीं की मार्कशीट सर्टिफिकेट, आईटीआई की मार्कशीट सर्टिफिकेट, इसके अलावा Aadhaar card, PAN card, bank passbook, category certificate, ये सब कुछ आपको साथ में कलर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, ये सब कुछ आपको वहाँ पे लेके जाना होगा। कब? डीवी के टाइम पे, ठीक है। डीवी आपका जब होगा वो मेल के माध्यम से आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। अब आइए देख लेते हैं कैसे इसका आप फॉर्म भर सकते हैं। उसके पहले इस अप्रेंटिसशिप का बेनिफिट देखिए, ये रेलवे जैसा बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। इस अप्रेंटिसशिप का सिर्फ और सिर्फ एक बेनिफिट है, अप्रेंटिसशिप एक साल पूरी करने के बाद आपको एनएसी सर्टिफिकेट मिल जाएगा, जो कि इक्विवेलेंट होगा एक साल की अप्रेंटिसशिप और एक साल के वर्क एक्सपीरियंस के, क्योंकि नए नियम के अनुसार आईटीआई के बाद अगर आप अप्रेंटिसशिप करते हैं तो वो एक साल का एक्सपीरियंस मांगा जाता माना जाता है। इस केस में क्या होगा, कहीं भी ऐसी कोई जॉब आती जहां पे एक साल की अप्रेंटिसशिप या एक साल का एक्सपीरियंस मांगा जाएगा तो वहां पे आप एलिजिबल हो जाएंगे अप्लाई करने के लिए कोपा की गवर्नमेंट जॉब में, ठीक है। यही इसका एक बेनिफिट मिलेगा, बाकी कुछ आपकी लर्निंग हो जाएगी। एंड IRCTC में अगर फर्दर कभी वैकेंसी आती है एंड अप्रेंटिसशिप को उन्होंने वेटेज दिया तो वो चीज़ हो सकती है, अदरवाइज और ज़्यादा बेनिफिट आपको यहाँ से अप्रेंटिसशिप करने का नहीं मिलेगा। अप्लाई कैसे करना है, देखिए यहाँ पे हमने ओपन किया हुआ है apprenticeship India dot G O V dot in का पोर्टल। यहाँ पे अपॉर्चुनिटी भी हम आपको दिखा दें, ये इसका Establishment Code है, ठीक है। ये Establishment Code हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे, तो आप वहाँ से डायरेक्ट इसके थ्रू अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ कोपा ट्रेड की वैकेंसी टोटल आई हुई है, कैसे अप्लाई करेंगे, तो अप्लाई करने के लिए आपको लॉगिन कर लेना है। सबसे पहले तो अकाउंट नहीं बनाया तो अकाउंट आपको बना लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी पे जाना है। जैसे इस पे जाएंगे, अब आपके पास दो ऑप्शन हैं, या तो जो हमने कोड कॉपी किया इसको आप यहाँ पे क्या करिए, पेस्ट करिए, ठीक। जैसे आप पेस्ट करेंगे, दोबारा जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए आ जाएगा Indian railway catering and tourism corporation west zone, ठीक है, ये आ गया। या आप चाहें तो इंडियन रेलवे करके लिखना शुरू करेंगे तो भी वहाँ पे वेस्ट जोन आ जाएगा ड्रॉप डाउन में, उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। नीचे देखिए एक अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे, ठीक है, कोपा ट्रेड में ही इस पर आपको सिंपली अप्लाई पे क्लिक करना है। यहाँ एक बॉक्स खुलेगा जिसमें लोकेशन सेलेक्ट करने का ऑप्शन रहेगा, उसमें आप प्राइमरी लोकेशन सेलेक्ट करके नीचे ओके कर देंगे, आपका फॉर्म अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। यही सिंपल स्टेप्स हैं आपको फॉर्म अप्लाई करने के, और इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। जब आप सेलेक्ट होंगे तो फाइनली आपको मेल के माध्यम से इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, और यही एक पोर्टल है जिसके थ्रू फिर आपका कॉन्ट्रैक्ट जनरेट होगा, आपकी अप्रेंटिसशिप कंप्लीट होने पे यहीं से आपके मार्कशीट और सर्टिफिकेट डाउनलोड होंगे, वो सारा प्रोसेस इसी पोर्टल से होगा। तो ये आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पोर्टल कह सकते हैं आप। आईटीआई करने के बाद अगर आपको कहीं से भी अप्रेंटिसशिप करना है तो यहाँ आपका प्रोफाइल कंप्लीट रहना चाहिए। बाकी जो अदर ट्रेड के कैंडिडेट्स हैं जिन्हें रेलवे से अप्रेंटिसशिप करना है, अगर आप अभी देखेंगे लेटेस्ट में तो यहाँ पे, ठीक है, कुछ परमानेंट जॉब भी आई हैं, कुछ आपको अप्रेंटिसशिप भी लेटेस्ट में देखने को मिल जाएगी। जैसे एनडब्ल्यूआर के फॉर्म भरे जा रहे हैं, आप लोग देख के भर दीजिएगा। इस वीडियो पे आप लोगों ने अपना रिस्पांस अच्छा नहीं दिया, यूट्यूब ने भी सब तक इन्फॉर्मेशन भेजी नहीं, बट फॉर्म भरने का वीडियो अवेलेबल है, इसको आप लोग देख लीजिएगा एक बार। एच एल के यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं। इसके अलावा आप देखेंगे तो रेलवे में ही आपको एनएफआर का Online Form भरा जा रहा है, वो भी आप लोग देख सकते हैं। जो भी कैंडिडेट्स इसमें एलिजिबल होंगे भर लीजिएगा। पाँच हज़ार छः सौ छियालीस पोस्ट यहाँ पे निकाली गई है, ठीक है। एनडब्ल्यूआर में सत्रह सौ इक्यानवे पोस्ट आई है, दोनों के फॉर्म अभी भरे जा रहे हैं, जल्दी से जल्दी आप लोग अप्लाई कर लीजिएगा। बाकी जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है हम यूट्यूब के साथ साथ आप सबको टेलीग्राम पे भी प्रोवाइड करते हैं, तो टेलीग्राम पे भी जरूर जुड़ जाइएगा। एंड एक और प्लेटफॉर्म है जहां आप लोगों को जुड़ना बहुत ज़रूरी है, tech study ITI Twitter account से। ट्विटर पे आप सब लोग अपना अकाउंट बना लीजिए, क्योंकि आपकी कोई भी बात हो जिसको ऊपर तक पहुंचाना हो, विभागों तक, गवर्नमेंट तक, वो ट्विटर एक अच्छा मीडियम हो जाता है। बीच बीच में हम लोग उस पर कुछ कैंपेन भी चलाते रहते हैं, तो ट्विटर पे भी आप लोग अपना अकाउंट बना के Tech Study ITI को वहाँ पे भी फॉलो जरूर कर लीजिएगा। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में।